गाज़ा पट्टी में इस्राइली नर्संखार के खलाब दुनिया भर में कई जगों पर लोगों ने विरोध पृत्रशन किये इस्राइल पर गाज़ा के लोगों की सामोई खत्या करने और उन पर अत्याचार करने सही कई आरोप है हाला कि दुनिया भर में हुए इन प्रदर्शनों का इस्राइल पर कोई प्रभाव नहीं पढ़ रहा है वो हमले करना और अत्याचार करना जारी रखे हुए है इस्राइल पर कोई दबाव काम ना करता हुआ देख प्रदर्शनकारियों में अब दूसरा रास्ता अपना लिया है फिलिस्तीनी समर्तक प्रदर्शनकारियों ने मैक्सको सिटी में इसराइली दुदावास की दिवार में आग लगा दी है इस दोरान लोगों की पुलिस बलों के साथ जड़ब भी हुई प्रदेशन कारियों ने गाजा में फिलिस्तीनियों के नरसंगार की निंदा की है सोचल मीडिया पर शेयर किये गए वीडियो में पुलिस दुतावास की जलती हुई दिवारों को बुझाती हुई दिख रही है दरसल रविवार को इस्राइली हवाई हमले में राफा में कम सकम 45 फिलिस्तीनी मारे गए है इस्राइल के इस कारणामे से नाराज लोगों ने प्रदर्शन करना शुरू कर दिया लगबग 200 लोग मंगलवार को लोमास डी चापुल्टे पेक के पास परिसर में आरजिंट एक्शन फौर राफा के प्रदर्शन के लिए कठा हुए थे ये सभी प्रदर्शन कारी अपने चेहरे पर स्कार्फ पहने हुए थे और पुलिस पर पत्थर और कॉक्टेल फेक कर इस्राइल के खिलाफ अपना विरोध जता रहे थे इस्राइली दूतावास तक प्रदर्शन कारी पहुँचना पाए इसके लिए बैरिकेड लगाए गए थे उस बैरिकेड पर ही लोगों ने धावा बोल दिया इधर मैक्सिको ने भी दक्षिर अफरिका की शिकायत के समर्थन में अंतराश्टिय न्याले आई सी जे में हस्तक शेप की गोशना की है दरसल दक्षिर अफरिका ने अपनी शिकायत में इसराइल पर गाजा में लोगों के नरसंधार का आरोप लगाया है बीदे शुकरवार को सेंध राष्ट ने आरले ने यहुदी राज इसराइल को राफा में सेंह हमले और अन्य सभी तरह की कारवाइ को तुरंत रोकनेका आदिश दिया है हाला कि हमेशा की तरह ही इसराइल ने नरसंधार के आरोपों को खारिज कर दिया है और कहा कि गाजा में उसके सबी अवियान ICG के नियमों के अनुरूप है इसराइली रक्षा बलो यानि आईडियफ ने तर्ग दिया कि राफा में शराथी शिवरों में मौते हमास आतंकियों पर हमले के दोरान फ्यूल टैंकों पर छर्रे लगने से हुई है और इसराइल के प्लान मंत्री वेंजमीन नितन्याउं ने नाग्रिकों की मौत को एक दुखत गलती बताया है इसराइली रक्षा मंत्री युवाओ गेरन निकाहा की आईडियफ हमास को नश्ट करेगा और पिछले साल 7 अक्टूबर को इसराइल के खलाफ फिलिस्तिनी स्टशस्त्र समूव के हमले में पकड़े गए सबी बंद्गों को मुक्त कराने के लिए राफा में हमले और बढ़ाएगा इससे साफ है कि इसराइल हमला रोकने के इरादे में बिल्कुल भी नहीं है इससे पहले जब अमेरिका ने इसराइल को राफा में नरसंगार रोकने के लिए चेतावनी दी थी उस समय भी उसे साफ कहा था कि अमेरिका समर्तन नहीं देगा तब भी वो सेन अब्यान जारी रखेगा